नमस्कार किसान भाईयों कुरशी फाई के खेती समाचार अपडेट में आपका स्वागत है मैं हूँ राश्ची आपके साथ आए देखते हैं मध्य प्रदेश की अलग-अलग मंडियों में फसलों के क्या कुछ दाम रहे तो शुरुआत हम करेंगे आगर मालवा की मंडी के साथ जहाँ पर गेहूं के दाम 2280 रुपे रहे सुववीन के दाम 5275 चने के दाम 4000 और उड़त के दाम 7101 रुपे रहे इन दोर की मंडी में प्यास के दाम 966 रुपे सुववीन के दाम 5265 रुपे रहे तो वहीं गेहुं के दाम 2577, चने के दाम 10,265 रुपे रहे, लहसुन के दाम 1250, तो वहीं डॉलर चने के दाम 10,205 रुपे रहे, इसके अलाबा मूं के दाम 6,800 रुपे, मता के दाम 3,955 और तूर के दाम 325 रुपे रहे इसके लाबाद धार की मंडी की बात करें तो यहाँ पर गेहूं के दाम 2540 रुपे रहे सुवीन के दाम 5321 रुपे रहे डॉलर चने के दाम 10,000 रुपे रहे चने के दाम 10,100 और मतर के दाम 5000 रुपे के आसपास रहे इसके रावा अली राजपुर की मंडी की बात करें तो यहाँ पर गेहूं के दाम 215 रुपे रहे वहीं जबलपुर की मंडी में गेहूं के दाम 2321 रुपे रहे उड़त के दाम 6,760 रुपे रहे तुवर के दाम 6,800 चने के दाम 4,345 और मसूर के भाव 5,415 रुपे रहे देवास की मंडी की बात करें तो यहाँ पर सुवबीन के दाम 5,390 रुपे रहे गेहूं के दाम 2526 रुपे रहे चने के दाम 9,610 रुपे रहे जवार के दाम 1861 मक्की के दाम 2,80 रुपे रहे उड़त के दाम 3700 मटा के दाम 2,201 रुपे रहे करंज बीच के दाम 2,200 और मूंग के दाम 5,220 रुपे रहे इसके अलावा अनुपुर की मंडी की बात कर लेते हैं जहाँ पर बड़री के दाम 3,200 रुपे रहे तो वहें अब बात कर लेते हैं मध्ये प्रदेश की उजेन की मंडी की जहां पर प्यास के दाम एक हजार दो रुपे रहे सुयवीन के दाम पांच हजार तीन सो रुपे रहे लहसुन के दाम शेसो रुपे रहे गेहुन के दाम 2488 तो वहीं आलू के दाम 1652, उड़त के दाम 500 और मूं के दाम 6000 रुपे रहे, मंडिला की मंडी की बात करें, तो यहां पर धान के दाम 1600 रुपे रहे, इसके अलावा मंडी में अन्य फसलों की आवक कम रही, तो वहीं अशुक नगर की मंडी में गेहूं के दाम 2612 रुपे रहे, श्यवीन के दाम 4865 रुपे, चैने के दाम 4620 और उड़त के दाम 6400 रुपे रहे, वदीशा की मंडी में गेहूं के दाम 2432 रुपे रहे, श्यवीन के दाम 5140 रुपे और चैने के दाम 4500 रुपे रहे, तो वहीं नीमच की मंडी में गेहूं के दाम 2550, मेथी दाना के भाव 5901, सोयबीन के भाव 5345 रुपे, लहसुन के भाव 4300, सबगोल के भाव 16400 रुपे रहे, जोग के दाम 2925 रुपे, असगर्न के दाम 13900 रुपे रहे, तो वहीं चने के दाम 4301, मुंगफली के दाम 5414, और प्यास के दाम 805 रुपे रहे, गुना की मंडी में गेहूं के दाम 2385, उड़त के दाम 6480, चने के दाम 4585, और धनिय के दाम 10125 रुपे रहे, सी और के मंडी में गेहूं के दाम 528, और प्यास के दाम 850, अश्वगंधा के दाम 300, चने के दाम 4540, तूर के दाम 6000, और कलोंजी के दाम 7500 रुपे रहे तो किसान भाईयों ये रहा आज का मध्य प्रदेश का मंडी भाव अपडेट क्रशी से जुड़ी और भी खबरों की अपडेट के लिए आप बने रहे क्रशी फाई के साथ धन्यवाद